हुआ है है नागार निगहाम नागार निगहाम नगार निगहाम नदाए कंटिजा Heather भी कुछ नहीं हो पाड़ा बारिस नहीं कोई लीकेश फॉल्ट है समढ़ से बूल का उसके वाज़े से कोई पर शासन का कोई बेवस्ता नहीं कोई शुद ले ले नहीं से लोग जा रहे और पूरा पानी पानी है पुरा चौक है वह पानी-पाणी हो गया है पानी पानी-पानी हो गया है कि देखा रहे है किलियास हम रख हैं न बारिश होई है न बाढ़ाई है लेकिन नुकसान होगा नहीं पानी घूसेगा तो नुकसान होगा नहीं गुछ तो नुकसान का पता है न कोई बैपारी का पता है कि मिन चोट यह लागा इसना लिए हाँ क्या एस्तिति है और भी लोगों से बाचीत करेंगे बहुत जादा पानी लगा हुआ गंदा पानी है का भी परसानी हो रही है और दी किस तरीके से हाल है गाड़िया खुराब हो जा रहे ही देगे वो शक्स की गाड़ि खुराब हो र सब्सक्राइब पानी है बहुत परसानी होती है कि नहीं हो पारा बहुत दिक्कत है या काफी दिक्कत है पुरा पानी रगवादे क्या है फिलकोरा का पानी इतना उच्छा दुकान तक जा रहा है समान बचा लिया गया है मगर इलकोरा का पानी दिस्टर्बेंट तो हाई काफी पर सानी होती है सब आपके सामने क्या बोलने का बाट वहां है नहीं तुछ नहीं कोई लीकेस्फोल्ट है श कोई पर्शासन का कोई व्यवास्ता की कोई पर्शासन वय्वावरा आप देख रहा है सिच्वेशन कें दुकान के अंदर है पानी गुच रहा हैं कि पूरा मुजवफफवुर पानी पानी है यह जो इलाका है कल्यानी चौक का पूरा पानी पानी हो गया है लोगrat को काफी हुआ परशानियों का सामना करना पड़ा तो ऐसे में देखने वाली बात हुई कि क्या इस्तिती है और नगर डिगम स्मार्ट सिटी का काम तो कर रहा है लेकिन जिस तरीके से लोगों को परशानी हो रहे हैं लोग गिड़ जा रहे हैं बड़ा सवाल है तो मैं रहें लाइक सिटीज के साथ हमारी यूट्यूब चैनल क सब्सक्राइब कर दिए सब्सक्राइब कर दिए को लाइकर यूट्यूब